कैसे हो अभी हम गाईज यहां पर देखने वाले हैं क्या आपको जैसे कि थमदल से बता चल गया होगा हमारा इनफोसिस प्राइज 2019 दे दिया गया है अब यह कब दिया गया है और यह जो सेवेंथ नॉमबर को ही दिया गया है 2019 में तो यह मतलब आज जो है 8 नॉमबर है ठीक ह कि 2020 पे जो भी एक्जाम आने वाली है तो 2019 में कम ही एक्जाम होगी ना के बराबर है लेकिन 2020 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो हमें पढ़के रखना चाहिए और अच्छी तरह पढ़ लेना चाहिए और एक चाहिए अभी पढ़ लेने के बाद मुझे उ कर लेंगे इसको अभी देखो स्टार्ट करते से तो यह क्या इनफोसिस प्राइज 2019 यह जासा कि आपको दिख रहा है इसका थमनेल में अभी दिया हुआ था तो यहां पर कंप्लीट लिस्ट फुल लिस्ट देखने से पहले वीनर्स की हम यह जानेंगे ब्रीफ में कि इनफ इनफोसिस प्राइज क्या है इसको कौन देता है तो इसको देने हाँ इनफोसिस फाइंस फांडेशन फांडेशन जो है यह जो यह यहां तो यूध के नहीं बोलूगा लेकिन यूध कि नहीं हैं वह क्या करें motivate हो क्यों भई motivate हो यह साइंस चैटिफिक रिस चनिफिक रिसर्च के उपर इसके प्रती motivate हो अपना career बनाएं तो कुछ ना कुछ अच्छा करेंगे और उस अच्छा करने के वज़र से क्या मिलता हुने Infosys Prize मिलता है ताकि वो motivate हो के और भी अपना career बनाएं और कुछ लोग इनसे inspired views है Finally हम बात करें तो ठीक है और complete आपको पढ़ना है तो PDF में आपको टेलिग्राम चैनल पर दे दूँगा Link टेलिग्राम चैनल का description में है आप लेके पढ़ लेना मैं आपको यह सब चीजे ब्रेफ में बताऊंगा और main जो focus करेंगे हम last में जो कि हमें याद करना है आपको पढ़ने में आसानी होगी आप किसी भी लाइंग्विज में अगर पढ़ते हो तो अब देखो इनफोसिस प्राइस 2019 के वह दो आपने पहले पढ़ा कि इनफोसिस प्राइस है क्या से दिता कौन है कब से स्टार्ट किया गया अभी जो 19 का जो अवोर्ड है मतलब इस साल का इसके बारे में मैं जानना जरूरी है विकोज एक्जाम में यही पूछने वाला है तो गईज यह दोखो क्या है दो वीनर्स आफ इनफोसिस प्राइस प्राइस को देता प्राइस को देता है ना तो वही तो एनांस करेंगा ना अभी कब दिया गया साथ नोबर 2019 को य जो डेट है याद करके रहतना साथ नोबर 2019 क्लिया अब इसमें कितने लोगों को दिया गया है यह जो दो वर्ड वोस कंफोर्ट तो सिक्स इमिनेंट प्रोफेसर यह प्रतिश्टी छे प्रोफेसर्स को दिये गये हैं वह भी अलग-अलग डिफरेंस के प्रोफेसर्स को मतल तो लेंट फोसिस प्राइसर्ट नेंटिन अवोड वाज कन फिर्ड अब मैने पते जैसे बोला वही चीज़े के छे लोगों को दिया गया वह कैटेग्रिय का नाम लिखा गया यहां पर हुमेनिटीज मतलब क्या होता है मान वी की ठीक है हुमेनिटीज में लाइफ साइंस म अगर आपको यह याद नहीं हुआ तो हम आगे अभी पढ़ेंगे टेंसन मतले आपको याद हो जाएगा ठीक है फिर भी एक बार मैं बोल दूं हुमेनिटीज लाइफ साइंसेज मातमेटिकल साइंसेज फीजिकल साइंसेज सोसल साइंसेज इंजिनियरिंग एंड कम्प्य पूछ देगा मालों की लो लेबल के एक्जाम हुआ ना तो पूछ देगा किसको मिला इस कैटेगरीज के या फिर इसकी तहरत मिलता क्या है तो ज्यादा डिपली तो यूपीएसी में पूछता है फिर भी आपको पढ़कर जाना होगा एयरफोस ने भी एंडिये ग्रूप डियर यह सब दों की एक्जाम देने वाले हुआ इन सब में आपको मिला जो लाकर पूछ लेता है अब देखो गैज यह जो इसमें एक पत्र मिलता है ठीक है इसके अलाव आपको प्यो गोल्ड का मेडल मिलता है इसके बाद आपको कुछ कैस मिलती है कुछ नहीं बहुत कैस अब यह कैस कितनी ज़र्च कि आकडा नेट पर दिया हुआ था यह जो है यूस्ट मतलब यूस डॉलर में मिलता है आपको एक लाक यूस डॉलर अब देखो इंडियन करेंसी में इसको कनवर्ट करें तो एक डॉलर इसकोल टू मतलब जो है 70 रुपए के आसपास यह मिलता ही है ठीक है चलो यह वही सब चीजे जो है हिंदी में लिखी गई है आप पढ़ सकते हो अभी देखो इन फोसे प्राइस टुछोड नाइटीन का कंप्लेट लिस्ट देख लेते हैं कि मिला किसको किसको है और लास्ट में एक बार क्या करेंगे रिक्याप कर लेंगे जरूर अब देखो पहला क्या है यहां पर ओर वीनर और रिसर्च तो हम रिसर्च आप खुद से पढ़ लेना मैं अवर्ड और वीनर के बारे बता रहेता हूं अब रिसर्च उन्होंने क्या रिसर्च किया उतने इंपोर्टेंट नहीं है अब देखो Humanities यह पूछेगा कि Humanities क्लिक किसको मिला है तो इनका नाम है मानुवी देवदेवन ठीक है तो इनको मिला Humanities मैंने जर्च पहले पताया था आपको थोड़ा दिर पहले Humanities का मतलब क्या होता है मानवी की मान पीडियेप में लिखा हुए ठीक है आप पढ़ सकते हो मानवी की मानवी की के लिए किसको मिला मानु ठीक है आगे पो छोड़ दो देवदेवन एक क्या है मानु ठीक है मानवी की और मानु बोलने में एक जैसे है तो यह याद हो गया है मतलब मानवी की के लिए मानु को मिला है clear Infosys Award अब देखो next के हमारे पास Engineering and Computer Science ठीक है इसके लिए मिल करना होगा बागी मैं सबको याद करवा दूगा engineering and computer sciences के लिए मिले है सुनिता सर्वोगी को ठीक है अभी next हमारा पास के life sciences life sciences के लिए किसको मिले है manzula ready अब इसको याद कैसे करेंगे अभी मैं बताता हूं देखो life sciences life मतलब क्यों जीवन जीवन के बारे मुझे पढ़ रहा है एक चीज़ बताओ जीवन अगर आपका जीवन मालो कि किसी फ्रेंड का जीवन या फिर कोई आपके सामने खत्रे में है किसी का जीवन आप क्या करोगी उसे बचाने के लिए तुरंत रेडी हो जाओगे थोड़ी न आपका जीवन आपको मैं जीवन ही इसके बात नहीं है आप जीवन के आप याद करो आप देखो इसमें किसको मिला अजीवन झींग सेण मोंगेज, अब देखो, J, जो है gravity constant के लिए में फिजिक्स में परने के लिए मिलता है ये जो J, ठीक है? ग्राविटेस्टनल काउंसेट के लिए में परने के लिए मिलता है ना, J तो ये कहा physics में परने के लिए मिलता है तो physical sciences में खिसको मिला J? मुगेस को यू करके आप रिलेट करके याद कर सकते हो फिन Social Sciences में किसको मिला अनंद PANDIYA को ठीक है आप देखो एक बात बताओ जब भी आप समाज्ग मतलब मतलब क्या होता है समाजिक आप जब समाजिक काम कर रहे होते हो तो आपको कोई पैसा देता है नहीं आपके पॉकेट से पैसा खर्च होता है फिर भी आप करती हो अगर आप समाजिक लोग हो तो ठीक है करती हो क्यों मैं समाजिक काम करने पर हमें आनंद मिलता है पैसा नहीं मिलता है पैसा तो घर से लौस जा रहा है फिर भी हम में आनंद आता है किसी की help करके तो social sciences में किसको मिला भाई आनंद पांडियन को तो देखो अब यह तो complete हो गया अच्छी categories में अभी मैं आपको याद दिला देता हूं देखो अभी आप यह winner के तरफ देखना भी मत अब देखो humanities मानवी की मानवी की में किसको मिला था मानू को देखो आपका मानू यहां पर लिखा हुआ है अब देखो engineering and computer science के लिए मैंने बताया कि याद करना का सुनीता जी थी यहां पर सुनीता जी ठीक है अब देखो life sciences life बचाने के लिए क्या रहते हो आप ready रहते हो देखो तो इसमें ready लिखा हुआ है manjula ready ऐसे याद हुआ अब देखो mathematical sciences math किछ का अच्छा था भाई मिस्रा सर का अच्छा था math ठीक है तो mathematical sciences मतलब सिधार्थ मिस्रा अब देखो physical sciences physics में क्या पढ़ना होता है कभी का बार में जी constant पढ़ने क्ले मिल जाता है न तो जी मुगेज जो है या फिर यूब बोलो कि जी मुगेज को किस में मिला है किस सीच के लिए मिला है तो physical science क्यों क्योंकि जी जो हमें physics में पढ़ने के लिए मिलता है तो physical science के लिए मिल गया ठीक है आनन्द पांडियन आनन्द कब आएगा जब हम को social काम करेंगे कि कि की help करेंगे तब ठीक है social science के लिए अनन्द पांडियन को मिला है यह तो recap करा दिया मैंने नाम अब यह मैं पूछ कि इनफोसिस अवर्ड किस लिए दिया जाता है ठीक है तो आप बोल दोगे science साइंटिफिक केरियर बनाने के लिए दिया जाता है ठीक है अगर यह पुछा जाया कि देता कौन है तो जाहिर सी बात है कि इसको देने वाला कौन है तो आपको जासे कि मैंने विजस्ट पढ़ ही दी जाती है रुपीज में अगर दिया तो calculate कर लो ऐसे पूछा जाया कितनी cash दी जाती है तो एक लाख यूस्ट यूस्ट टॉलर दिया जाता है तो इतनी जो इंपॉर्टेंट थे और कितनी कैटेगरी में टूठाव तो नैंटेंट में दीगी है छे कैटेगरी में सूरत पीडिया भी थोड़ा सा मेनद करके त्यार किया है आपके लिए ठीक है चलो मिलते हैं नेक्ट वीडियो के साथ तब ते के लिए गुडबाई